दोस्तों प्यार एक ऐसी दुआ है जिसके लिए लोग तरस जाते हैं जिसे प्यार मिल गया उसे सब कुछ नसीब हो गया कहा जाता है कि वो सबसे जादा नसीब वाला इंसान है दोस्तों आप जिसे अपने वश में करना चाहते हैं चाहते हैं कि जिसे आप प्यार करते हैं, वो भी आपसे बेनतहा प्यार करने लग जाए. तो दोस्तों इस दिवाली पर आप एक वशी करण का उपाय कर सकते हैं. जिससे आप उस व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं हमेशा हमेशा के लिए. दोस्तों दिवाली की रात अमावस होती है अमावस पर बहुत सारी काली शक्तियां भी एक्टिव हो जाती है इसके अलावा बहुत सारे लोग टोने टोटके जादूई काम दिवाली की रात पर करते हैं तो अगर आप भी दिवाली की रात सिर्फ एक घंटा निकाल कर ये उपाए कर लेते हैं, तो आपकी जिन्दगी का प्यार हमेशा हमेशा के लिए आपका हो जाएगा. जिस भी व्यक्ती को आप अपने वश में करना चाहते हैं, बस आपको उसका चहरा अपने दिमाग में बसा कर हलदी की एक गाठ से आप कर सकते हैं उसे अपने वश में. तो दोस्तों आपको सिर्फ करना क्या है कि आपको एक सूखी हुई हल्दी की गाट लेनी है और उसके बाद आपको एक मंत्र बोलना है ये मंत्र बेहत आसान है मंत्र है क्लीम क्लीम का माख्या क्लीम क्लीम नमहा इस मंत्र का उचारण 11 मिनट तक आपको करना है मुबाइल में फिर घड़ी में अलाम लगा लीजे और 11 मिनट तक आपको बोलना है इस मंतर का उचारण करते जाएए और हल्दी की गाट पर आपको फूकना है हल्दी की गाट पर फूकने के बाद ये गाट अभि मंतरित हो जाएगी इसके बाद आपको इस गाट को अपने तक्ये के नीचे रख देना है और फिर सो जाना है अगली सुबह आपको उठना है याने कि दिवाली की अगली सुबह जब आप उठेंगे तो सबसे पहला काम आपको यही करना है कि आपको अपने घर से बाहर जाना है और किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे एक गड़ा खोद कर वहाँ पर आपको हल्दी की काट दबा देनी है दोस्तों इस उपाय में हमें किसी का फोटो नहीं चाहिए हमें किसी का नाम नहीं बोलना है क्योंकि ये हमने कामाख्या देवी को आकरशित करने के लिए उपाय किया है इसके द्वारा आप अपने प्रेमी को आकरशित कर सकते हैं आपके अंदर इतना जादा आकरशन आ जाता है कि जब आप अपने प्रेमी या अपने पती के सामने जाएंगी या फिर जो पुरुष इस उपाय को कर रहे हैं जब वो अपनी प्रेमिका के सामने जाएंगे तो उनकी प्रेमिका खुद बखुद उनकी तरफ आकरशित हो जाएगी इस उपाय के जरीए आप अपने रूठे हुए प्यार को मना सकते हैं अपने प्यार को हमेशा हमेशा के लिए अपनी जिंदगी में आकरशित कर सकते हैं तो दोस्तों आप भी इस उपाय को कीजिए अगर आपका कोई सवाल है तो आप विडियो की स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहा है इस पर call कर सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं एक बात का ध्यान रखिएगा हमारे वीडियो के comment section में बहुत सारे लोग अपना number लिख देते हैं वो fraud लोगों के number होते हैं उस number पर call बिलकुल मत कीजिए आपको कुछ भी पूछना है तो सीधा आप हमें call लगा सकते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो मैंने तंत्र शास्त्र के अनुसार आपको उपाय बताया है जिसको बहुत सारे लोगों ने किया और उन्हें भी उसका फायदा हुआ है तो आप भी इस दिवाली की रात इस उपाय को जरूर करके देखें अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमें call करके हमसे भी ये कारे करवा सकते हैं इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद